अभी आप लोग हैं बस्तर के राजपूर गाउंपर और आप लोगों को यहां पहुंचने के लिए पहले लौंडी गुड़ा होते वे नारायनपाल गुनपूर और फिर आप लोग राजपूर पहुंच जाएंगे और चगदलपूर से राजपूर का दुरी लगभग 50 किलो Kilometer है तो दोस्तों चलिए आप लोगों को दिखाता हूं राजपूर का महल को दौस्तों नमस्कार मैं सोमस्टाकूर आप सभी का स्वागत करता हूं इस नए ब्लॉक पे तो दोस्तों हम लोग आ गया है अभी राजपूर पहुंच चुके हैं राजपूर का महल हमारे सामने है आप लोग देख रहे होंगे इस तरफ मेरे पीछे में जो महल तुटा फुटा लग रहा है हंडर सा वो एक हजार साल पहले का महल है आप लोग लेकर चलता हूं मैं इसके अंदर आप लोग दिल थाम के बैठिए कार paired नापिज कि वोग ढे कार याल अवग राम के लूग कर वोग दो antात्रीं चाल चाल प्सेड़न है नाप का मjung Kathy forty T मोगी वग का मुग वोग वोग रहे हो प्पारzn आपः लोग वास वोग अव्र रदरा है यह सिहत्वार है महल का और इसके अंदर भव्य महल है दोस्तों आप लोग इंतजार के घड़ी अब महल दिखाने वाला है इस गेट जाते ही आपको भव्य महल दिखेगा ठीक है Co भें बने रही है कि और उस समय के जो कारिगर हैं कैसे बनाएगे और यह देखिए पठरों को रचा घया है और कासरे बेलंस किया गया होगा और भव्य महल तैयार हुआ ताम भाँगा है कि देख रहे होंगे आप और यहां ताइन देखें पथ्रों का दीजाइन यहां पर की दूसरे छोर पर आप लोग देख रहे होंगे हैं कि यहां पर कुछ अखिए और इस लिए प्रभाव के कारण किस तरह चेंज हुआ क्लाइमेट अब आप देखिए इस तरफ यह क्या उस तरफ जोका हुआ है और क्रेग भी हो चुका है अब देख रहे के आभाव में क्योंकि यहां पर प्रसासन भी कुछ नहीं एतिहासिक धरोर में गिना जाता है कई लोगों को जानकारी नहीं है इसे संरक्षित नहीं किया गया है और यह तो हो गया मुखे गेट है जो सेह द्वार बोलते हैं जिसे और इस बाजू में कुछ बना हुआ था डिजाइन वह भी है अब मैं इतना बता नहीं पाऊंगा उसके बारे में आप लोगों को वहां पर ले जाकर दिखा लेता हूं किस तरह का है यहां पर या कुछ देख लेजिए अभी भी बना हुआ है ठीक है अब देखते हैं आगे महल का वह रुक करते हैं हम लोग जो मुख्य द्वार है इसके अंदर आ चुके हैं उसके बाद यहां पर डिजाइन भी दिखा दिया और देख रहे होंगे मेरे पीछे सोने पर सुआगा क्या है यहां पर एक पेड़ है अब डुमर का है जहां तक तो यहां पर ऐसा लग रहा है देख रहे हैं हौरर टाइप का हौरर फिल्म टाइप का ठीक है देख लो आप लोग भी आप लोग सिनेमेटिक दिखाता हूं पास ले जाकर बाकि इधर पत्थर यहां यहां तहां पुरा विखरा हुआ है एक महल था यहां पर हजारों साल पहले और उधर मंदिर कुछ कुछ यहनि बना हुआ है और यहां देख सकते हैं यहां पर पेड़ को देख सकते हैं आप लोग देखिए क्या भव्य है यह भी और बहुत पुराना है वीडियो के आखिर तक बने रही है बहुती पुराना एक हजार साल पहले का इतिहास बता रहा हूँ जो इतिहास कारों के द्वारा जानकरे मिली है और सिलालेक के द्वारा वो मैं आज बताऊँगा मधुरान तक राजा जो थे वीडियो बनाऊंगे और आप लोग बने रहे हैं जिसने सब्सक्राइब लेकिया वो सब्सक्राइब कर लिजे और लाइक कमेंट जरू कीजे दोस्तों और बताइए कुछ तूटी है कुछ गलतियां होती है हमसे तो हम सुधारेंगे ठीक है आप बताइए कैसा वीडियो बन रहा है महल के मुख्यद्वार पर आ गए है जो आप लोगों पहले दिखाया वो था सेहिद्वार और जहे महल है हम लोग पहुँच चुके हैं महल तक आप लोग देख रहे होंगे पीछे और यहां बाजू में मंदिर है छोटा सा जहां गडश भगवान है और करना को तिन आता है और कुछ लोग वहाँ पे पुजा कर रहे हैं करना गोटिन माता है जहां और जो भी यह मंदिर है देख लिए आप लोग पुले जाता हूं वहां पर कि यह के चोरुन निवरला हान उपर में चड़ू रहे उपर में हिटाउन चोरुन निवरला अंदा देवी धर्तों के लोलू पुरकते यहां से कि अमरा उंदिला देता आते वे खाले आशन बनाऊन देता मंधानी कर ले सारे ता चाओर चागाएं से यहार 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 बर्दान देवाए लोग देख रहे होंगे यह साइड का दिवार है और लास्ट पेड के साथ दिवाल सटा हुआ है तो बचा हुआ है वरना यह दो-तिन साल बाद तो इसका अस्तित्य खतम ही हो सकता है ऐसा लग रहा है और यह मुखे दवार इस तरप का जो गेट है महल का यह है आप लोग ज आप लोग कुछ दिखाता हूं पास से ले जाकर दिवालों पे कुछ कुरिदा हुआ कुछ बनाया गया है वह दिखा लेता हूं आप लोगों को भाल के पास में आ चुका हूँ लेकिन मुझे यहां पे खड़े हो ना बहुत डर लग रहा है क्लिक हो चुका है और एक पे है दिवाल कभी भी इस तरह आ सकता है इस ले डर लग रहा है मैं आपको जल्दी-जल्दी में आप लोगों केमरा से आप लोगों दिखा देता हूं या कुछ चीज है दिख रहा है वह आप लोगों पास से दिखा दोंगो देख सकते हैं यहां पर दिवाल पर कुछ डिज पीछे आ चुका हूं महल के और यहां पर देख रहे होंगे आप इस तरह का पीछे का यह बचा हुआ है उसे दिवाल जो है हमें मिल गया है यहां पर घुमने आये थे पास से गाउं से तो क्या नाम है भाई कैलाज तो कैसा लगा घुमने आयों कि ऐसी कुछ कैसे आये पता ल सुने थे यहां पर सापों के प्रजाती पाई जाती है इसलिए यहां के लोगों का मानना है कि जो आखरी राजरानी है वो एक्षाधारी नाग नागिन के रूप लेकर यहां विजरन करते हैं आए अग्येँ हैं आप लोग देख रहे होंगे यहां पे जर्जर इस्तिती में यह महल और आप लोगों को यहां पे मुख्येद्वार दिखाता हूं जो इमली का पेढ़ है सामने और यहां पे देख रहे होंगे आप मैं यहां पे डिजाइन देखिए मुखे द्वार के साइड में यहां पर कमरनुमा बनाया गया है और इस पेड़ पर देख रहे होंगे आप यह पत्थर जैसे दीख रहा है ठीक है यह है देख लेजी आउसेस है जो लगभग आट से दस फीट क्या होगा पत्थर है जो और यह एक पेड़ के बीचों बीच कर लिया है है देख रहे होंगे और यह में बहुत आकरसक लगा हमें यहां पे जो गेठ है है ठीक है यहां पे गेठ है जो फांड आप लोगों को दिखरा हूगा वहंansa पे मूर्थी यानि में मूरती मुर्ति बोल रहे थे जो पुजारी है वो मूर्थि बता रहे थे कि वहां पे था उसे किसी ने चोरी कर के ले गया उसे यानि कि कुछ परिशानी होई होगी तो उसने डर के अंगा लेके आ गया और जो केट है यहां का तो यहां पर डिजाइन बना हु dolphins आ रही होगी यहसे पुंद आक झाल झाल यह महल का जो द्वार था उसका भीत्री भाग है हम लोग अंदर आ चुके हैं महल के और यहां पर देख रहे होंगे डिजाइन और यहां पर कुछ रहा होगा कुछ रखते होंगे उजाले के लिए या मुर्ती ऐसा कुछ क्योंकि यहां पर देख रहे होंगे महल का जो उपरी भाग है दर्वाजे का तो यहां पर पेड़ उख चुके हैं और बहुत ही खतरनाक लग रहा है कभी भी गिर सकता है देख रहे हैं यह राजपूर का महल और यहां के जो करनाकोटिन वाले पुजारी है करनाकोटिन देवी तो वहां जो बाहर में पुजा कर रहे हैं वह हमें दिखा रहे हैं पूरा महल ने तो हमें अंदर आने का हिम्मत ही नहीं होता जो सुने थे हम लोग थोड़ा सा डर लग रहा था तो यह देख ले जी यहां पीछे में महल का जो द्वार है यहां से एंटर होते थे एंटर जो गेट वाला हो है बाकि है महल का गेट है ठीक है देख रहे होगे आप और वहां पे पंडिजी बता रहे हैं तो हम लोग भी जा रहे हैं पूरा आउसेज के उपर में हैं हम लोग देख रहे होंगे जो यह महल का है यहां से पूरा एरिया तक का पूरा यानि की सेरिया में महल था पहले अब तो अवसेज सी बचे होंगे ठीक है आप लोगों दिखा रहा हूं और नीचे महल का यह जो पीछी के लिए रास्ता हो गए रहा है और दोस्तों मैं आप लोगों को यहां का वीडियो बना रहा हूं अब ऐसे जगेज में च सीधा खंबा है जो महल का छोर था वहां पर देखे रहे होंगे आप पूरा उचा में चड़ा हूँ और अच्छीज दिखा देता हूं कहां मैं कहां पे चढ़ा हूँ देख रहे होंगे आप लोग वीडियो बना रहा हैं वहाँ पर चड़ा हूआ हो के पीछे महले यानि कि वसी कही दिए और हशाहिए वहाँ पर यह की हादु के जो पीछे ृटवार मैं और मैं और देख लीजिए यह पूरा जंगल से घीरा हुआ है पीछे पूरा जंगल ज् और आप लोगों को दिख रहा होगा जो यह दीवाल का टॉप है यहां पे लगभग 15 फीट उपर होगा हुचा और हमें पुजारी जी ने मुझे वहां पर खड़े होकर दिखाया था कि यहां पर कितना अच्छा न जा रहा है यहां तक का राज्य था यानि कि महल था इतना ब हम लोग अगर थोड़ा सबीए अगर हिलते वहां से घिरते तो तांग हार टूछी जाता तो के पथ्थर आप लोगों को दिख रहा होगा यहां पे चौकर पथर तो हमें पुजारी जी ने बताया था कि यहां पे जब पहले हजार सल पहले जब यहां पे राजा यहां पे बैठा करते थे और जो प्रजा के समस्याओं का हल करते थे यहां पे सभा होता था राजा का दरबार लगता था और देख रहे होंगे महल का दुआर यहां पे वहां से आकर यहां पे बैठते थे और इसके बाहर जो आप ल देख रहे होंगी यहां पूरा अमसभब लगता था यहां पे राजा यहाँ सभा लेते थे जो भी फर्यादी आते थे यहां पे बैटा करते थे जो यहां का जगाय और उनके समस्याओं का निराकार करते थे ऐसा हमें यहां के पुजारी जी ने बताया था दोस्तों हमें यहां पर आने के बाद थोड़ा सा अजीब सा लगा जैसे सुना हुआ था ना वैसा अजीब सा यह बोले मनुवेग्यानिक तरीके से हमारा माइंड कुछ कुछ बोल रहे हैं कुछ हो रहा है इस टाइप का लग रहा था क्योंकि मेरा दिमाग काम ही नहीं कर रहा था मैं क्या बोलू तो हमारे रुपेजभिया कुछ बताएंगे मेरा तो दिमाग काम नहीं कर रहा डर गया था मैं कुछ थोड़ा सा अगर होगा तो रुपेजभिया क सब्सक्राइब प्रति अलग सबस्क्राइब को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो वीडियो में आप लोग देख पाएंगे समेश रदेव मिलता जूलता ही क्योंकि ना कोई राजा से सभण वुडरूर देव के हत्या कर दी और जॉक्लमानतीर दो unknown та विश्वास करते थे तो तो दोस्तों हो सकता है नाम में similarity होने के करण या फिर मान सीखता होने करण भिया के तब्यात थोड़ी सी सही नहीं है तो वीडियो पर आप लोग देखेंगे जो भी हमने बनाया और कुछ-कुछ ऐसा सोट्स भी है जिस पर भिया डर गये थे मैं आप लोगों को डालूंगा याने वीडियो के माध्यम से आप लोग देख पाएंगे मैं अपने वीडियो पर अपलोड करूंगा उसे अपने चैनल पर तो दोस्तों यहां पर हम लोग बात करें तो कई बार हमारी जर्बान लड़खडा रही है और तैसत भरा महल कहा जा सकता है दोस्तों तो आप चीज को उठाके मत ले जाएगा और खास दोर पर अगर महिला हैं तो दोस्तों महिलाओं से मेरा रिक्वेश्ट है कि उन वहनों से मैं यह कहना चाहता हूं कि यहां पर किसी भी चीज को छुए नहीं और कहीं पर भूमे नहीं क्योंकि यह जगा सहीं नहीं है गुमने के सब्सक्राइब दोस्तों फिर मिलेंगे